स्वागत है दोस्तों, आज की इस नई वीडियो में बात करेंगे Class 11 की HISTORY Chapter 8 के बारे में, जिसका नाम है संस्कृतियों का टकराव। दोस्तों इसका पार्ट 1 दोस्तों ऑलरेडी अपलोड कर दिया कर दिया है, जिसमें हमने कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं के बारे में जाना था, अरावाक लोग कौन से थे ये जाना था, सभ्यताओं के वर्णन में एजटेक सभ्यता के बारे में जाना था हमने, ठीक है, माया सभ्यता के बारे में जाना था और इंका सभ्यता के बारे में। और फिर एक दूसरा टॉपिक था हमारा एजटेक सभ्यता और मेसोपोटामिया सभ्यता में क्या अंतर था, इसके बारे में हमने जाना था। आज की इस वीडियो का सबसे पहला हमारा जो टॉपिक है वो होगा खोज यात्राओं के बारे में, ठीक है। तो आज की वीडियो का पहला टॉपिक है हमारा खोज यात्रा, खोज यात्राओं से संबंधित, ठीक है। तो देखिए पहला टॉपिक क्या है, यूरोप यूरोपवासियों ने समुद्री यात्राएं शुरू क्यों की, यानी जो समुद्री यात्राएं थी इनको शुरू करने का यूरोपवासियों का क्या कारण था, ठीक है। तो देखिए यूरोपीय समुद्री यूरोपीय समुद्री यात्राओं ने जो कि 15वीं शताब्दी में शुरू की गई एक महासागर को दूसरे महासागर से जोड़ने के लिए समुद्री मार्ग खोल लिए थे। यानी कि ये जो यात्राएं थीं, इन यात्राओं की वजह से क्या हुआ कि एक महासागर से दूसरे महासागर तक जोड़ने के लिए इन्होंने समुद्री मार्ग खोल दिए थे। अब ये कार्य हुआ कैसे, कैसे प्रेरणा मिली इसके बारे में, वो यहाँ पे हम जानेंगे, ठीक है। तो देखिए जो यात्राएं थी वो कैसे क्यों शुरू की गई, उसका आंसर यहाँ पे है। दिशा सूचक यंत्र का निर्माण 1380 में हो चुका था, यानी कि समुद्र में जो उत्तर पूर्व, ठीक है, और ये दक्षिण वगैरह जितनी भी दिशाएं हैं, पूर्व पश्चिम उत्तर दक्षिण, ये इन दिशाओं को दिशा सूचक यंत्र समुद्र में आसानी से बता सकता था। तो इसका निर्माण कब हुआ, 1380 में। इस दिशा सूचक यंत्र के द्वारा यूरोपवासियों ने नए नए क्षेत्रों की ठीक ठीक जानकारी प्राप्त की, यानी कि जब ये यात्राएं करने लगे, ठीक है, तो इन्होंने बहुत सारी जगहों, बहुत सारी नई जगहें खोज ली, ठीक है। इसके द्वारा यात्रा के साहित्य और विश्व वृत्तांत व भूगोल पर लिखी पुस्तकों ने 15वीं शताब्दी में अमेरिक-, अमेरिका महाद्वीप के बारे में यूरोपवासियों के दिलों में रुचि उत्पन्न कर दी। यानी कि अमेरिका के बारे में जो भी अमेरि-, जो अमेरिका का द्वीप है, ठीक है, उस समय द्वीप कहते थे, तो उसके बारे में यूरोप वासियों की पुस्तकों में जितनी भी बातें लिखी थी उन्होंने रुचि पैदा की और फिर ये लोग कहाँ जाने लगे, अमेरिका के टापू पे जाने लगे देखने के लिए, ठीक है। और इन्होंने पूरे विश्व के वृत्तांत को, यात्रा वृत्तांत को बदल कर रख दिया। नए क्षेत्रों की खोज के लिए स्पेन और पुर्तगाल के शासक इन धन देने, इन्हें धन देने को तैयार थे। ऐसा करने के लिए उन्हें आर्थिक, धार्मिक तथा राजनीतिक उद्देश्य भी हुआ करता था। यानी कि नए नए क्षेत्रों को खोजने के लिए स्पेन और पुर्तगाल इन यूरोप वासियों को बहुत सारा धन देने के लिए तैयार थे, ताकि इन्हें बहुत सारी नई नई जगह मिल सकें और ये सोने चांदी के लिए ज़्यादा खोज यात्रा करवाते थे, ठीक है। फिर देखिए क्या हुआ कि स्पेन तथा पुर्तगाल के लोग लोगों के द्वारा खोज यात्रा तथा शासकों द्वारा सहायता प्रदान करना, यानी कि स्पेन तथा पुर्तगाल के जो लोग हुआ करते थे ये खोज यात्राएं करते थे, ठीक है, यूरोपवासी नहीं, सॉरी, ये स्पेन और पुर्तगाल के लोग खोज यात्राएं अधिक करते थे। तो इन्हें शासकों के द्वारा क्या किया जाने लगा, इन्हें बहुत सारी आर्थिक सहायता प्रदान की जाने लगी। क्यों? देखिए, सोने की, सोने चांदी की कमी। यूरोप महाद्वीप के बहुत से लोग जैसे पुर्तगाल एवं स्पेन के निवासी एवं उनके शासक दूसरे देशों से सोना और चांदी प्राप्त करके विश्व में सबसे अमीर बनना चाहते थे। इसका कारण यह था कि प्लेग और युद्ध के कारण जनसंख्या में अधिक कमी आई और व्यापार में मंदी आ गई। यानी कि सोने चांदी में कमी के, कमी आने के कारण स्पेन और जो पुर्तगाल के लोग थे इन्होंने क्या किया, ये इन्होंने सोचा कि अब हम समुद्र से नए नए प्लेस तो खोज ही सकते हैं, तो जब हमारे देश में सोने चांदी की कमी आ गई है इस प्लेग और युद्धों के कारण, तो हम एक काम करते हैं, नए नए देशों को खोजते हैं और देखते हैं वहाँ पे सोना चांदी होगा तो, तो हम ले आएंगे, ठीक है। फिर आया अगला पॉइंट, व्यापार में मंदी। अगला पॉइंट क्या है, व्यापार में मंदी। यूरोप महाद्वीप के बहुत से लोग जैसे पुर्तगाल एवं स्पेन के निवासी एवं उनके शासक दूसरे देशों से सोना और चांदी प्राप्त करके विश्व के सबसे अमीर बनना चाहते हैं। इसका कारण था प्लेग और युद्ध के कारण जनसंख्या में अत्यधिक कमी आई और व्यापार में मंदी हो गई। यानी कि प्लेग की बीमारी के कारण, ठीक है, और युद्धों के, युद्धों की वजह से जनसंख्या में कमी हुई उसके कारण, ठीक है, और व्यापार में मंदी पड़ गई। तो इस व्यापार में मंदी पड़ने की वजह से सोने चांदी की खोज की, खोज की वजह से नए नए क्षेत्रों को खोजने की दिलचस्पी की वजह से समुद्री यात्राएं शुरू की गई, ठीक है। तो ये था यूरोप वासियों ने समुद्री यात्राएं शुरू क्यों की, इसका आंसर। बात करते हैं खोज यात्राओं के क्या-क्या परिणाम निकले। यानी कि खोज यात्राएं तो शुरू हो गई, कारण भी पता चल गई, अब इन खोज यात्राओं के आखिर परिणाम क्या निकले, ठीक है। तो पॉइंट टू है खोज यात्राओं के परिणाम। देखिए, एक महासागर से दूसरे महासागर तक के अटूट समुद्र मार्ग खुल गए, यानी कि एक महासागर से दूसरे महासागर पहुंचने का एक आसान सा रास्ता उन्हें मिल गया, ठीक है। सोने चांदी की अतिरिक्त प्राप्ति से अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को बढ़ावा मिला, यानी कि जब समुद्री यात्रा शुरू की गई तो उन्हें अधिक सोना मिला, अधिक चांदी मिली नए नए प्लेसों पे, नए नए जगहों पे, तो इसकी वजह से अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को भी बढ़ावा मिला। व्यापारियों ने बड़ी बड़ी संयुक्त पूंजी कंपनियां बनाकर व्यापारिक अभियान चलाया, यानी कि जो छोटे मोटे व्यापारी थे वो भी ये सोना चांदी प्राप्त करके उन्होंने बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां बनाई और, और बहुत सारे व्यापारियों को अपनी कंपनी में काम दिया और व्यापार अभियान इन्होंने शुरू कर दिया। उपनिवेशों की स्थापना की गई, यानी कि जिन देशों के पास अधिक सोना हो गया, जिनके पास अधिक हथियार हो गए, पैसा हो गया, उन्होंने छोटे मोटे विकसित जो अल्प विकसित देश थे उन्हें अपना गुलाम बनाना स्टार्ट कर दिया।
यूरोप वासियों को तंबाकू, आलू, गन्ने की चीनी, काका ओवर ओवर बर्ड से परिचित करवाया गया। यानी कि यूरोपवासी जो थे वो तंबाकू से, आलू से और गन्ने गन्ने की चीनी से इन्हें ये परिचित हुए थे, ठीक है। मूल निवासियों की संख्या में कमी आई, मूल निवासियों की संख्या में कमी आई, मूल निवासियों को जीवन शैली विनाश हो गया। यानी कि मान लीजिए जो आप एक नई नई जगह पे जाएंगे तो वहाँ पे जो मूल निवासी होंगे आप उन्हें तो रहने ही नहीं देंगे। जब मान लीजिए आपको वहाँ पे सोना चांदी मिल रहा है तो आप कहेंगे भागो यहाँ से भागो, भगा दोगे, ठीक है। तो ऐसे में मूल निवासियों की
और आता है हमारा अमेरिका में स्पेन के साम्राज्य की स्थापना, यानी कि अमेरिका में स्पेन साम्राज्य की स्थापना कैसे हुई, ठीक है। पॉइंट फोर है इसका। इसके बाद एक और पॉइंट बचेगा हमारा ब्राज़ील के बारे में। तो देखिए, स्पेनिश साम्राज्य का विस्तार बारूद और घोड़े के प्रयोग पर आधारित सैन्य शक्ति की बदौलत हुआ। स्पेनिश जो साम्राज्य था उसका विस्तार इसलिए हुआ क्योंकि उसके बाद बहुत सारा बारूद था, हथियार थे, घोड़े घोड़े का प्रयोग अच्छे से किया जा किया करते थे, उनके पास कुशल घुड़सवार हुआ करते थे। इसी की वजह से स्पेनिश साम्राज्य का अधिक विस्तार हुआ। प्रारंभ में खोज के बाद छोटी बस्तियां बसानी पड़ती थी जिस जिसमें रहने वाले स्पेनी लोग स्थानीय मजदूरी पर निगरानी रखते थे। यानी कि प्रारंभ में जब ये जो खोज यात्राएं जब शुरू हुई थी उसके बाद छोटी छोटी बस्तियां ये अलग अलग जगह पे बसाने लगे, जिसमें रहने वाले स्पेनी लोग जो हुआ करते थे, जहाँ पे ये काम करते थे, उन कामों पर निगरानी रखी जा सके, इसलिए वहाँ पे छोटी छोटी बस्तियाँ बनाई गई थी, ठीक है। स्थानीय प्रधानों को सोने के नए नए स्रोत खोजने के लिए भर्ती किया गया। यानी कि स्थानीय लोगों को, स्थानीय जो अधिक जानकारी रखने वाले लोग थे उन्हें अपनी सेना में, अपने प्रधानों में इसलिए भर्ती किया गया ताकि वो नए नए स्रोतों को खोजे, ठीक है। सैनिक दमन और बेगार का तांडव, यानी कि वहाँ पे लोगों के साथ, लोगों से बेगार कराया जाता था। बेगार यानी कि पैसा पैसा भी नहीं देते थे, काम भी करवाते थे और बहुत ज़्यादा काम करवाते थे, और सैनिकों के द्वारा उन्हें बहुत उत्पीड़ित भी किया जाता था, ठीक है। फिर आता है महामारी, यानी कि यहाँ पे एक महामारी फैली। कहाँ पे? ये जो स्पेनिश साम्राज्य था यहाँ पे एक महामारी फैली। अब ये महामारी कौन सी थी आइए जानते हैं। तो देखिए, चेचक ने अरावाक लोगों पर कहर ढा दिया क्योंकि उनमें प्रतिरोध क्षमता नहीं थी। ये जो चेचक की बीमारी फैली थी, महामारी फैली थी, इसने अरावाकी जो लोग हुआ करते थे उन पर कहर ढा दिया। और क्यों? क्योंकि उनके पास प्रतिरोधक क्षमता उनके शरीर में हुआ नहीं हुआ नहीं करती थी। क्यों? क्योंकि वो उसके प्रतिकूल नहीं थे, ठीक है। स्थानीय लोगों के स्थानीय लोगों के द्वारा यह मानना था कि बीमारी के कारण स्पेनियों द्वारा चलाई जाने वाली अदृश्य गोलियां हैं। यानी कि ये जो महामारी आई है चेचक की, इसका स्थानीय लोगों के प्रति इसका नज़रिया ये था कि इस बीमारी का कारण ये है कि स्पेन स्पेन के जो ये लोग हैं, पे जो शासन कर रहे हैं, इनके द्वारा जो अदृश्य गोलियां चलाई जा रही हैं उनसे जो धुआं निकलता है, यही इसका कारण है।
स्पेन वासियों ने इस क्षेत्र के दो बड़े साम्राज्यों को जीतकर अपने कब्जे में कर लिया। इनके स्पेन वासियों ने यहाँ के ये जो अमेरिका था, यहाँ पे दो बड़े बड़े क्षेत्रों को जीतकर अपने कब्जे में कर लिया था। यह काम हार्मन कॉर्टेस और फ्रांसिस्को पिंजारे, पिजारो द्वारा किया गया था। कौन सा काम? ये जो दो बड़े बड़े क्षेत्रों को जीत कर इस पर अपना राज्य स्थापित कर लिया था, ये किसके द्वारा किया गया था? हार्मन कोर्टेस और फ्रांसिस्को पिजारो के द्वारा। उनके अभियानों का खर्चा स्पेन के जिंदगार जिंदरी नगर परिषदों के अधिकारियों और अभिजातों ने उठाया। यानी कि ये जो अभियान हुआ करते थे, ठीक है, चाहे वो सैनिक दमन का दमन हो, गोलियों के लिए हो या फिर साम्राज्य स्थापित करने के लिए हो, इन सब का खर्चा कौन उठाता था? स्पेन के जिंदरी नगर परिषदों के अधिकारी और अभिजात वर्ग के लोग, ठीक है। फिर बात करते बात करते हैं खोज यात्राओं के परिणाम। ये तो अभी मैंने आपको बता ही दिया था, लेकिन यहाँ पे स्पेनिश साम्राज्य पे इनका क्या, यहाँ पे क्या प्रभाव पड़ा वो जानते हैं। तो खोज यात्राओं के इन पे क्या प्रभाव पड़े देखिए। अमेरिकी महाद्वीप की खोज हुई जिसके कारण विश्वव्यापी व्यापार को प्रोत्साहन मिला। यानी कि अमेरिकी महाद्वीप की खोज हुई किससे? खो, इन खोज यात्राओं के बाद रथ जाने के लिए नवीन मार्ग खोज हुई, यानी कि एक देश से दूसरे देश में जाने के लिए नए नए मार्गों को खोजा गया। यूरोप के अनेक देशों जैसे इंग्लैंड, फ्रांस, स्पेन, यूरोप के अनेक देश जैसे इंग्लैंड हो गया, फ्रांस, स्पेन, पुर्तगाल आदि में उपनिवेश बनाने और साम्राज्य स्थापित करने की प्रतिस्पर्धा शुरू हो गई। अमेरिका में यूरोपीय सभ्यता फैलने लगी तथा ईसाई धर्म के प्रचार में वृद्धि हुई। अमेरिका में कौन सी व्यवस्था फैलने लगी? यूरोपीय सभ्यता फैलने लगी और ईसाई धर्म का प्रचार अधिक तेजी से बढ़ने लगा, ठीक है। फिर आता है उपनिवेशीकरण और दास व्यापार, यानी कि खोज यात्राओं के बाद अमेरिका में स्पेनी स्पेनी लोगों के द्वारा उपनिवेशीकरण और दास व्यापार की नीति चलाई गई। ये क्या थी? अमेरिका के मूल निवासियों को गुलाम बनाकर खानों, बागानों और कारखानों में काम लिया जाने लगा। स्पेनियों के द्वारा अमेरिकी जो लोग हुआ करते थे उनको बंदी बनाकर खानों में, यानी कि जो खनन का कार्य होता था उसमें, बागों में और जो कारखाने फैक्ट्रियों में काम करवाया जाने लगा। इसके साथ साथ वहाँ उत्पादन की पूंजीवाद प्रणाली का प्रादुर्भाव हुआ, यानी कि वहाँ पे पूंजीवाद अपनाया गया। नई नई आर्थिक गतिविधियों जोरों से शुरू होने लगी। जंगलों की सफाई करके प्राप्त भूमि पर पशुपालन किया जाने लगा। कामों के लिए सस्ते श्रम की मांग की जाने लगी। यानी कि नई नई गतिविधियों के कारण उन्होंने नई नई फैक्ट्रियाँ खोली, नई नई जगह देखी, वहाँ पे जंगलों की सफाई करने लगे ये लोग, और जंगलों की सफाई करके वहाँ खेती करने लगे। खेती करने के बाद मतलब खेती करने के साथ साथ ये पशुपालन भी करने लगे और श्रमिकों को ये श्रमिकों से बेगार लिया करते थे, ठीक है, और मतलब बेगार करवाया करते थे कामों के लिए। पहले तो इन्हें पैसे नहीं देते थे जिनसे काम करवाते थे, और देते भी तो बहुत कम पैसे देते थे, ठीक है। तो ये था उपनिवेशीकरण और दास व्यापार के बारे में। बात करते हैं पुर्तगाली एक शासक था जिसका नाम है प्रिंस हेनरी, ठीक है। एक पुर्तगाली शासक था जिसका नाम था प्रिंस हेनरी। अब इस इस शासक ने क्या किया था देखिए, नाविक हेनरी ने, नाविक हेनरी के नाम से प्रसिद्ध थे, यानी कि जो शासक थे प्रिंस, ये नाविक हेनरी के नाम से प्रसिद्ध थे। उन्होंने नाविकों को जलमार्ग द्वारा नए नए स्थानों की खोज के लिए प्रोत्साहित किया था, ठीक है। उसने पश्चिमी अफ्रीकी देशों की यात्रा की की तथा 1415 ईसा में श्रेयस पर हमला किया था। यानी कि उसने नाविकों को तो जलमार्गों के द्वारा नए नए स्थान खोजने के लिए प्रोत्साहित किया ही, साथ ही साथ उसने पश्चिमी अफ्रीकी देशों की यात्रा के साथ साथ वहाँ पे 1415 में हमला कर दिया था, ठीक है। तत्पश्चात यानी कि उसके बाद पुर्तगालियों ने अनेक अभियान आयोजित करके अफ्रीका के बेजाडोर अंतरीप में अपना व्यापार केंद्र स्थापित किया। यानी कि बहुत सारे अभियान चलाए, बहुत सारी लड़ाइयाँ लड़ी। उसके बाद इन्होंने अफ्रीका के बोजाडोर अंतरीप में अपना व्यापार केंद्र स्थापित कर लिया था। इसके अतिरिक्त उन्होंने नाविकों के प्रशिक्षण के लिए एक प्रशिक्षण स्कूल का भी स्थापना की। यानी कि ये जो हेनरी था, इसने नाविकों को प्रशिक्षण देने के लिए एक स्कूल भी बनाया। परिणामतः यानी कि उसके परिणाम स्वरूप चौदह सौ सतासी ईस्वी में पुर्तगाली नाविक कोविहलम ने भारत को मालाबार तट पर पहुँचने में सफलता प्राप्त की। भारत का मालाबार तट पर पहुँचना किसके द्वारा संभव हुआ था? नाव पुर्तगाली नाविक कोविहल कोविहल्म, ठीक है, जो कि था चौदह सौ सतासी का। तो ये था पुर्तगाली शासक प्रिंस हेनरी के बारे में। बात करते हैं केब्राल और ब्राज़ील के बारे में, यानी कि ये अगला पॉइंट हमारा केब्राल और ब्राज़ील के बारे में है। देखिए अभी एक पार्ट वन में हमने देखा था कि ब्राज़ील जो देश है उसका नाम ब्राज़ील क्यों पड़ा था इसके बारे में। तो देखिए केब्राल ने तूफानी समुद्रों से बचने के लिए पश्चिमी अफ्रीका का एक बड़ा चक्कर लगाया। वह उस प्रदेश के समुद्र तट पर पहुँच गया जिसे वर्तमान में ब्राज़ील कहा जाता है। इस प्रकार कैब्राल संयोगवश ब्राज़ील पहुँचा। यानी कि ये जो कैब्राल बंदा था ये ब्राज़ील किस तरह से पहुँचा। देखिए कैब्राल जो था वो तूफानी जो समुद्री तूफान था, ये बहुत बड़ा यात्री था जो कि समुद्री यात्रा करता रहता था। तो कई बार इसे तूफानों का सामना करना पड़ता था। तो तूफानों के सामना करते करते ये धीरे धीरे पश्चिमी अफ्रीका का एक बड़ा एक चक्कर लगाते हुए ये पहुँचा कहाँ पे, एक ऐसे ऐसी जगह पे जिसे आज हम वर्तमान में कहते हैं ब्राज़ील। ब्राज़ील में एक प्राकृतिक संसाधन टिम्बर लकड़ी, ब्राज़ील में एक प्राकृतिक संसाधन है जिसे कहते हैं टिम्बर इमारती लकड़ी, इसी की वजह से इसका नाम ब्राज़ील पड़ा था, ठीक है, ब्राज़ील वुड, ठीक है। फिर आता है ब्राज़ील के निवासी लोहे के चाकू, छुरियों, आरियों के बदले में पेड़ों को काटकर उनके लट्ठे बनाकर जहाज़ों तक ले जाने के लिए तैयार हो गए। यानी कि जब ये कैब्राल ब्राज़ील पहुंचा तो उसने देखा कि यहाँ के जो लोग हैं वो लोहे के चाकू बना लेते हैं, छुरियाँ बना लेते हैं, आरियाँ बना लेते हैं। तो उसने क्या किया, यहाँ से व्यापार करना शुरू कर दिया और वहाँ के लोग, ब्राज़ील के लोग व्यापार के लिए मान भी गए थे, ठीक है। फिर आता है कि ब्राज़ील वासियों की क्या प्रतिक्रिया रही, यानी कि जो ब्राज़ील वासी थे इनकी उनके प्रति क्या प्रक्रिया रही थी उसके बारे में, ठीक है। तो देखिए क्या है, एक मिनट पहले अंडरलाइन करते हैं। ब्राज़ील वासियों की प्रतिक्रिया किसके खिलाफ, जो हम बात कर रहे हैं उसके खिलाफ। देखिए, मूल्यवासियों ने फ्रांसी मूल्यवासियों ने फ्रांसीसी पादरी से कहा कि जिस भूमि ने तुम्हें पाल पोस कर बड़ा किया, क्या वह तुम्हारे बच्चों को पेट भरने के लिए पर्याप्त नहीं है? यानी कि मूल निवासी जो थे उन्होंने फ्रांसीसियों से कहा था कि जिस भूमि ने तुम्हें पाल पोस कर बड़ा किया है, जहाँ पे तुम्हारे बच्चे पल रहे हैं, जहाँ पे तुम रहते हो, जहाँ के मूल निवासी हो, क्या वह तुम्हारे पेट भरने के लिए सही नहीं जो हमारे यहाँ, हमारे पास यहाँ पे कब्जा करने के लिए आ गए हो? चीनी मिल मालिकों ने काम करने से इनकार करके उन्हें गुलाम बनाना शुरू कर दिया। यानी कि जो चीनी मिल मालिक थे, जब ये ब्राज़ील वासियों ने वहाँ पे काम करने से मना कर दिया तो इन्होंने, इन लोगों ने क्या किया, उन्हें बंदी बनाना शुरू कर दिया था। लोगों को ज़बरदस्ती गुलाम बनाकर उन पर काम करवाया जाने लगा, जिससे उन लोगों में आक्रोश की उत्पत्ति हुई। लेकिन वे लोग अपना और अपने परिवार का पेट पेट भरने के लिए, मजदूरी करने के लिए मजबूर हो गए थे, ठीक है। तो ये थी ब्राज़ील वासियों की प्रतिक्रिया किसके खिलाफ, इस ये जो कैब्राल लोग आए थे, ठीक है, उनके खिलाफ, चीनियों के खिलाफ, फ्रांसीसियों के खिलाफ। तो ये था ब्राज़ील वासियों की प्रतिक्रिया, कैब्राल और ब्राज़ील। तो ये था दोस्तों आपका चैप्टर एट सभ्यताओं के बारे में। आशा करता हूँ दोस्तों आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक जरूर शेयर कर देना। और हाँ, हमारे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको हमारे चैनल पर और भी ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस मिलने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, हम मिलेंगे अगली वीडियो में अगले चैप्टर के साथ। तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।